सोजेनो एक खानाबदोश राज्य है जो अपने अंतहीन हरे जंगलों के लिए प्रसिद्ध है। लोग प्रकृति के साथ सामंजस्य में रहते हैं और जंगल उनकी आजीविका है। लेकिन वह कहानी कई साल पहले की है। अब भी जंगल हरा भरा है, लेकिन वहां कोई जाने की हिम्मत नहीं करता। अफवाह है कि वहां अब एक बहुत ही बुरी राक्षसी छिपी हुई है। जो भी वहां जाता है, अगर उसकी जान नहीं जाती तो वह पागल हो जाता है। कभी-कभी जंगल में अभी भी कुछ बड़े जानवर होते हैं, लेकिन अंत में उनका भी वही अंजाम होता है।
अरे कूल मैन, कूल मैन, चलो। जय माओ मावी मावी।
मेरा मूड मत खराब करो।
ये सब दस साल पहले शुरू हुआ था, जब देश में एक भूकंप आया था। उसी वर्ष सोझो में भयंकर बाढ़ आई थी। महीनों तक बारिश नहीं हुई थी। तपती धूप ने बारिश के मौसम को कठोर बना दिया था। राजा चिंतित था और उसने एक वेदी स्थापित की। उसने पुजारी को वेदी पर बुलाकर प्रार्थना की कि भगवान जनता के लिए बारिश लाए। उस समय पूरे शाही परिवार ने बड़े समारोह में एक साथ प्रार्थना की।
टीगालिन, डीगालिन, उम्बाला, उम्बाला। टीगालिन, डीगालिन, उम्बाला, उम्बाला।
हे आत्मा, कृपया नम्र बनो।
बारिश होने दो और लोगों को बचा लो।
मैं बहुत डर रहा हूँ माँ। मैं आप सबसे दया की भीख मांगता हूँ।
ओह हाँ।
तुम एकदम कमाल हो, है ना?
ओह, सम्राट ने लोगों के लिए बारिश बदलने के लिए खुद को बलिदान कर दिया। उन्होंने बलिदान दिया। चलो उन्हें बचाते हैं।
तुम मूर्ख हो।
तुम तो एक दमदार इंसान थे।
क्या हुआ? नहीं, क्या हुआ?
उस दिन समारोह में रानी और छोटी राजकुमारी दोनों की मौत हो गई। उनके लोग बहुत पीड़ित थे। उनका अंतिम संस्कार भव्य तरीके से किया गया। तब से कोई शोक मनाने वाला नहीं बचा। लोगों ने भिक्षु पर भरोसा किया और उसे शोक मनाने का अधिकार दिया।
बाई बारिश उत्सव के दौरान राजा के साथ मौजूद थे। वही थे जिन्होंने बारिश का आह्वान किया था। उत्सव के बाद भी बाई जीवित हैं। यहाँ तक कि राजा ने भी बाई को चुना है। फादर दासी हमारी बहू का अच्छी तरह से ख्याल रखेंगे।
तब से साधु ने लोगों को जंगल में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी है। हालांकि यह दुख की बात है, अधिकांश लोग साधु के आदेशों का पालन करते हैं। वे जंगल में शैतान के संपर्क में नहीं आना चाहते, सिवाय लालची टांटन के। कौन सा शैतान? मैं जंगल के बीच में रहता हूं। अगर मैं जंगल में नहीं जाऊंगा तो भूख से मर जाऊंगा। टांटन चतुर है। उनके साथ जंगल में जाना भोजन करने जैसा है। इस बार उन्होंने बर्फीले मशरूम को खोजने के लिए जंगल के गहरे में जाने का फैसला किया। बर्फीला मशरूम बहुत कीमती है। अगर मैं इसे खा सकूं तो मेरी मां का स्वास्थ्य बेहतर हो जाएगा। लेकिन जंगल का रास्ता टांटन के लिए जितना आसान नहीं था जितना उसने सोचा था। कई वर्षों से क्योंकि कोई वहां से नहीं गुजरा, रास्ते बंद हो गए थे। जितना ज्यादा वह आगे बढ़ा उतना ही ज्यादा वह उलझन में था। टंटन हमेशा खो जाता था और उसके सामने एक अंधेरी गुफा थी। वापस जाने का कोई रास्ता नहीं था, इसलिए टंटन गुफा के अंदर चला गया। बारिश के गुजरने का इंतजार करने लगा और फिर वह लौटेगा। बादलों में घिरा था और इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं थी कि इस अंधेरी गुफा में टंटन को कीमती हिम मशरूम मिल गया। यहां है, ये तो वास्तव में भगवान की मदद है। आओ थोड़ा सा कोशिश करो, बस थोड़ा सा।
टेंशा तेरा, टेंशा, टेंशा तेरा।
शह जाना मत।
टैन टैन भूत पर विश्वास नहीं करता था, इसलिए उसे उम्मीद नहीं थी कि भूत उसके पास आएगा। मैंने अभी क्या देखा? क्या उसने मेरा पीछा किया? क्या भूत सच में हो सकता है? और उस स्नोमैन का क्या? मुझे अभी तक समझ नहीं आया। हम्म। टैन टैन के दिमाग में बहुत सारे सवाल थे। उसने उत्तर पाने के लिए गुफा वापस जाने का फैसला किया।
हैं? मैं मैं यहाँ क्यों हूँ? मेरे शरीर को क्या हो गया है? मेरा सिर दर्द कर रहा है। मैं कहाँ हूँ? मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ?
सारे गीले कपड़े हटाने के बाद तन तन के सामने जो व्यक्ति प्रकट हुआ वह कोई गीली लाश नहीं बल्कि एक सुंदर सुंदर लड़की थी, जिसे देखकर तन तन हैरान रह गया। ओह, मुझे माफ करना, मैंने आपको परेशान कर दिया। क्या आपको बुरा लगेगा अगर मैं पूछूं कि आप कौन हैं? आप इस सुनसान जगह में क्या कर रहे हैं?
मैं हूँ सैकड़ों राज्य की राजकुमारी विनेरी। मैं यहाँ क्यों हूँ? मुझे नहीं पता मैं कहाँ हूँ। मुझे याद है जब मैं अनुष्ठान कर रही थी। सही है, सम्राट और महारानी। मेरे माता पिता के साथ क्या हुआ?
जब राजकुमारी को पता चला कि उसके माता पिता नहीं रहे तो वह बहुत दुखी हो गई। अब वह सात साल की बच्ची नहीं रही। मुझे आपके साथ हुई घटना का बहुत दुख है राजकुमारी। मैं आपकी मदद कैसे कर सकता हूं?
ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ? मुझे यहाँ क्यों छोड़ दिया गया? ला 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 ला। सत्रह साल की उम्र में पूर्णिमा की रात को चुना हुआ व्यक्ति सबसे पहले जागेगा।
उसके पास जाओ।
अगर मैं तुम्हें लंबी नींद दूं तो क्या होगा? राजकुमारी, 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 वह कहाँ गई? क्या वह डॉक्टर डैक्सिन नहीं है? उसने उसने मुझे और मेरे माता पिता को चोट पहुंचाई थी।
जैसा कि पता चला, डैक्सिन एक अधिकारी नहीं थी, बल्कि उसने चीन के राजा का सिंहासन लेने की साजिश रची थी। उस वर्ष का वर्षा महोत्सव वास्तव में एक जादू टोना अनुष्ठान था, जिसे डैक्सिन ने राजा, रानी और छोटी लड़की राजकुमारी वेलिना को मारने के लिए किया था। हालांकि छोटी राजकुमारी के पास एक अजीब शक्ति थी जिसे वह समझ नहीं पाई। उसका जादू टोना उसकी जान नहीं ले सका, बल्कि उसे ले जा सका।
उसने उसकी जान लेने के लिए हर संभव कोशिश की, पर वह ऐसा नहीं कर सकी।
अरे, वह छोटी लड़की तो बहुत पहले मर चुकी थी। ठीक है, तो मैं तुम्हें ठीक से जीने नहीं दूंगा। अधमरा होके ही मर जाओ। हाँ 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 हाँ।
इसलिए उसने उसे एक लंबे सपने में छोड़ने का श्राप दिया, सुंदर लड़की को गीला राख बना दिया और उसे एक जहरीले जंगल में फेंक दिया। फिर भयानक अफवाहें फैला दी। एक भविष्यवाणी का सपना था जिसका उसे बेहद डर था। जन्मदिन के दिन
एक ही उम्र में राजकुमारी जाग जाए।
वैसे यह एक नंबर है। मरे हुए मरे हुए मरे हुए।
न केवल मैं अपनी किस्मत काट पाऊं, बल्कि मैं इसे लंबे समय तक इस्तेमाल भी कर पाऊं।
मैं तुमसे प्यार करता हूँ और मैं ऐसा।
दाशी इससे बहुत डरती थी, इसलिए राजकुमारी के जन्मदिन के करीब आते ही वह और चिंतित हो जाती थी। दाशी ने खतरनाक जादू बनाए थे जिससे जैसे ही राजकुमारी जागती वह फिर से सोती हुई लाश में बदल जाती। इसलिए जब उसने देखा कि राजकुमारी गायब हो गई है तो वह बहुत डर गई थी।
मुझे क्या करना होगा?
सबसे पहले यहां से निकलते हैं राजकुमारी। हम म्यूता को उस व्यक्ति के ठिकाने के बारे में पता नहीं चलने दे सकते। म्यूदाशी और क्या कर रहा है? राजकुमारी वेलेना और तांग तांग को न्याय पाने और सच्चाई उजागर करने के लिए क्या करना पड़ा करने के लिए।
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में काउंट डेविड की एक इकलौती बेटी थी, लुसी। एक कुलीन परिवार की बेटी और इकलौती संतान के रूप में लुसी को बहुत सख्त शिक्षा मिली। उसे एक बनने के लिए प्रशिक्षित किया गया है महान बैले डांसर। लुसी की स्थिति के विपरीत केट, जिसके माता पिता की मृत्यु जल्दी हो गई थी, इतनी भाग्यशाली थी कि काउंट डेविड ने उसे परिवार में मदद करने के लिए स्वीकार कर लिया।
अब से कृपया उसे घर के चारों ओर मार्गदर्शन करें।
अपनी कठिन परिस्थितियों के बावजूद केट का व्यक्तित्व बेहद उज्जवल और जीवंत है, इसीलिए वह घर के अन्य नौकरों से बहुत प्यार करती है। हालांकि वे एक ही घर में रहते हैं और एक ही उम्र के हैं, लेकिन पृष्ठभूमि में अंतर का मतलब है कि दोनों कभी दोस्त नहीं रहे। लुसी के लिए केट एक ऐसी बच्ची है जो समान स्तर की नहीं है, उसके साथ जुड़ने लायक नहीं है, इसलिए दोनों ने कभी बात नहीं की। केट अलग है, वह हमेशा चुपचाप अपने माता पिता की गोद में रहने वाली लुसी की प्रशंसा करती है, जो सबसे प्रतिभाशाली नर्तकियों से बेल सीखती है। कुछ ऐसा जो उसके जैसा बच्चा केवल दूर से चुपचाप देख सकता था। उस वर्ष के वसंत में एक महत्वपूर्ण प्रतियोगिता हुई। सबसे प्रतिभाशाली बैले डांसर को खोजने की प्रतियोगिता। विजेता शाही महल में प्रदर्शन करेगा।
यह वह सपना और अवसर है जिसकी इच्छा बहुत से लोग करते हैं। लूसी, आराम करो, तुम चार घंटे से अभ्यास कर रही हो।
नहीं, तुम्हें हंस नृत्य सीखना होगा। तुम्हें यह प्रतियोगिता जीतनी होगी।
चोट के कारण लूसी को कुछ दिनों के लिए प्रशिक्षण से वंचित होना पड़ा, जिससे लूसी बहुत दुखी हुई। बाहर बैठकर खिड़की से चुंबन देख रही थी। एक अप्रत्याशित दृश्य ने लूसी को चौंका दिया। केट हंस कूद कर रही है, जिसे करने के लिए वह बहुत कोशिश कर रही है और इसे और अधिक कठिन स्तर पर कर रही है।
असंभव, असंभव।
यह पता चला कि लंबे समय तक जब भी वह लूसी को अभ्यास करते देखती थी, केट भी अनजाने में इसे पसंद करती थी और उसका अनुसरण करती थी। केट को पंजों के बल खड़ा होना, इधर उधर दौड़ना और बहुत काम करना पड़ा, जिसने उसे अविश्वसनीय रूप से लचीला और लचीला होना सिखाया। दिन ब दिन उसके पास संयोगवश उत्कृष्ट बैले कौशल था। बहुत सुंदर केट, इस नृत्य के साथ शायद आप एक बेल डांसर खोजने की प्रतियोगिता में भाग ले सकें।
मैं मैं सपने देखने की हिम्मत नहीं करता।
जहां तक लूसी की बात है, पिछले दिन के दृश्य ने उसे लगभग झटका दे दिया था।
मुझे सर्वश्रेष्ठ डांसर बनना है। मैं किसी ऐसे व्यक्ति से नहीं हार सकता जिसके पास ऐसी कोई शिक्षा नहीं है।
पूरे दिन अभ्यास करते हुए उसने सोचा कि रात में लूसी थकान के कारण सो जाएगी, लेकिन एक अजीब सपना आया और उसकी नींद में खलल पड़ा। लूसी नींद में चलने वाली की तरह बाहर चली गई।
अरे लड़की, तुम इतने लंबे समय से अभ्यास कर रही हो, लेकिन प्रगति नहीं कर रही हो। यह बहुत कठिन है। आप अपने पैर मेरे पैर पर रखकर क्यों नहीं देखते? मैं इन जूतों के मालिक को जहां भी जाना हो ले जाऊंगा।
इससे भी अधिक आश्चर्य की बात यह थी कि जब लूसी उठी तो उसने खुद को एक भंडारण कक्ष में पाया जो हमेशा बंद रहता था। उसकी आंखों के सामने सुंदर लाल जूतों की एक जोड़ी थी, बिल्कुल साफ और एकदम नए, कमरे की धूल भरी जगह से बिल्कुल अलग।
ये क्या शोर हो रहा है? हम शायद मैं बहुत बूढ़ा हो गया हूँ, मेरे कान अब भी गलत सुनते हैं।
लूसी ने फिर से कोशिश की। उसने जूतों और डांस स्टेप्स पर नियंत्रण करना शुरू कर दिया। अजीब बात है, इन जूतों को पहनने के बाद से लूसी कठिन गतिविधियों को भी बहुत आसानी से करने में सक्षम हो गई। जल्द ही प्रतिभाशाली बैले नर्तकों को खोजने की प्रतियोगिता का दिन आ गया। बहुत से लोग पंजीकरण के लिए जल्दी आ गए। अप्रत्याशित रूप से केट भी दबे पांव आगे बढ़ गई और निश्चित रूप से प्रतियोगिता में चैंपियनशिप के लिए आशाजनक चेहरे लूसी की कमी नहीं हो सकती। प्रतियोगिता शुरू हुई। प्रतियोगियों ने बारी बारी से अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। प्रत्येक ने अपने अपने अनूठे लुक के साथ, लेकिन कोई भी वास्तव में उत्कृष्ट प्रतियोगी जजों की नजरों में नहीं आया।
हम्म।
केट की बारी में उसके पास आकर्षक पोशाकें या अच्छे जूते नहीं थे। केट की कुछ हद तक भद्दी उपस्थिति के कारण किसी का ध्यान उस पर नहीं गया। लेकिन जब केट ने अपना पहला डांस स्टेप नंगे पैरों से करना शुरू किया तो सब कुछ बदल गया। केट धुन से मंत्रमुग्ध हो गई, खुद को उसके जुनून में झोंक दिया, स्वाभाविक रूप से जैसे वह हर दिन होती थी। सभी की भावुक निगाहें केट की हर हरकत पर टिकी रहीं। जब तक हंस नृत्य पूरा नहीं हुआ, पूरा सभागार आंसुओं में डूब गया। लुसी ने केट का पूरा नृत्य देखा, लेकिन पिछली बार की तरह नर्वस लुक के विपरीत वह अब बेहद आश्वस्त थी, क्योंकि उसके पास जादुई जूते थे। जैसा कि चैंपियनशिप के लिए एक उज्जवल उम्मीदवार होने की उम्मीद थी, जादुई जूतों के साथ मंच पर कदम रखने के पहले मिनट से ही लूसी ने सभी को अपनी साफ सुथरी उपस्थिति की प्रशंसा करने पर मजबूर कर दिया। उनका प्रत्येक डांस मूव इतना कुशल था कि वह सभी दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर देने वाला लग रहा था।
लेकिन सब कुछ नियंत्रण से बाहर हो गया जब जूतों ने अचानक लुसी के नियंत्रण का पालन करना बंद कर दिया। अभी जूते ही थे जो उसके कदमों को नियंत्रित कर रहे थे। लुसी रुक नहीं सकती थी, वह बिना रुके कूद रही थी।
रुकना, कृपया मेरे लिए रुकें, जल्दी रुको।
यह खतरनाक है, जल्दी नीचे आओ बेटी, यहाँ उतरें।
केट ने इस घटना को देखा और तुरंत लुसी का पीछा किया, जिसकी जान खतरे में थी।
लूसी को कसकर पकड़ो। आपको हार नहीं माननी चाहिए और अधिक प्रयास करें।
मैं बहुत डरा हुआ हूँ। मैं अब अपने पैरों पर नियंत्रण नहीं रख सकता। नहीं, मुझे बचा लो।
जोर से पकड़ो पकड़ो, चलो ऊपर चढ़ें।
आप कौन हैं?
वाह, ये क्या चीज है?
डरो मत, मैं मैरी हूँ। मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। आप देखिए, मैंने बस आपकी मदद की है। मेरा नाम मैरी है। सौ साल पहले मैं नर्तक खोज प्रतियोगिता की चैंपियन थी। हालांकि प्रतियोगिता में प्रतियोगियों में से एक नैटी असहमत थी। उसने प्रतियोगिता का पुरस्कार चुराने के लिए मुझसे लड़ाई की और मुझे इसी रेलिंग से नीचे धक्का दे दिया। ऐसा न करें, ऐसा न करें।
इस मंच का विजेता स्वामी केवल मैं ही हो सकता हूँ।
यही नहीं रुकते हुए उसने काला जादू किया और एक जादुई व्यूह रचा ताकि किसी को भी यह पुरस्कार न मिल सके। वह बाद में प्रतियोगिता में आने वाले सभी लोगों को पत्थर मार देगी। आज की प्रतियोगिता सौ साल पहले दोबारा आयोजित की गई पहली प्रतियोगिता है। जो जूता उसने पहना है वह भी उसके जादू के तहत उस वर्ष की जीत का प्रतीक है, इसलिए वह अपने कदमों पर काबू नहीं रख सका।
तो अब मैं ये जूते उतारने जा रहा हूँ, क्या यह ठीक है?
ये सही है, इसे उतारो लूसी।
यह इतना आसान नहीं है। एक बार जब आप इन जूतों में नृत्य करते हैं तो इसका मतलब है कि श्राप का असर शुरू हो गया है। अब उसके पास श्राप से बचने का और साथ ही वहां मौजूद सभी डरे हुए लोगों को बचाने का एक ही रास्ता है।
क्या तरीका है?
हंस नृत्य में आपके द्वारा अभी देखी गई प्रत्येक अदृश्य टाइल एक अदृश्य कदम है जिसे नर्तक को जादू तोड़ने के लिए छूने की आवश्यकता होती है। इस मंत्र को धिक्कार है।
लेकिन समस्या यह है कि यह इतनी जल्दी और अचानक हवा में प्रकट हुआ कि अब तक किसी को इसका एहसास नहीं हो सका है।
क्या यह हवा में कूदने से अलग है? ऐसा कोई नहीं कर सकता।
सही, जब तक मैंने तुम दोनों को नहीं देखा कोई भी ऐसा नहीं कर सकता था। आप देखिए, अदृश्य डांस स्टेप्स कई और तेजी से दिखाई देते हैं। अगर केवल एक व्यक्ति है तो कोई भी साथ नहीं निभा सकता है, लेकिन जब दो लोग होंगे तो सब कुछ अलग होगा। मैंने आप दोनों को हंस नृत्य करते देखा, आप दोनों ही इसे सुलझाने की कुंजी हैं।
लेकिन लेकिन जूतों के बिना मैं कुछ भी नहीं, डांस नहीं कर पाऊंगा।
क्या ये अब भी आपके पैरों पर खड़ा नहीं है? ये जूते एक विजेता का प्रतीक तो हैं ही, ये अपना मालिक चुनना भी जानते हैं। पिछले सौ वर्षों में आपके प्रकट होने तक कोई भी इन जूतों में नृत्य नहीं कर पाया था।
आश्वस्त रहें लूसी। दरअसल मैंने हमेशा आपकी प्रशंसा की है लूसी। मैं नृत्य करने में सक्षम था क्योंकि मैंने आपको देखा और अभ्यास किया। आप मेरे शिक्षक हैं।
और इसलिए विश्वास, एकजुटता और दृढ़ संकल्प के साथ लुसी और केट ने एक अभूतपूर्व मंच पर हंस नृत्य करने का फैसला किया। अदृश्य ईंटों पर है। गतिविधियां समान रूप से और कुशलता से की गईं। दोनों लड़कियों के प्रत्येक कदम को ईंटों द्वारा समर्थित किया गया था, जो बिल्कुल हर सेकंड दिखाई देती थीं। यह दृश्य किसी परी चमत्कार की तरह जादुई था। इस समय दोनों लड़कियों की स्थिति में भी अब कोई अंतर नहीं दिख रहा है। वे दो दोस्त हैं, दो प्रतिभाशाली कलाकार हैं। अभी का उत्कृष्ट प्रदर्शन इतना दिल को छू लेने वाला था। पूरे सभागार ने लुसी और केट को अंतहीन तालियां दी।
इस वर्ष की प्रतियोगिता में आयोजकों ने दो सर्वश्रेष्ठ प्रतियोगियों को महल में प्रदर्शन करने का निर्णय लिया, लूसी और केट।
उस वसंत में केट और लुसी एक साथ प्रदर्शन करने के लिए शाही महल में गईं। दोनों लड़कियों ने एक बेहद सुंदर प्रदर्शन किया जिसने शाही प्रशंसा अर्जित की। तभी से यह जोड़ी सबके चहेते डांसर्स की सबसे मशहूर जोड़ी भी बन गई।
बर्फीले पहाड़ी इलाके से परिचित होने के कारण मीना ने एडवर्ड का ध्यान भटकाने का काम किया।
खैर, मेरी छोटी बच्ची इतनी बड़ी हो गई है, मुझे पता है तुम वापस आओगी, बिल्कुल अपनी मां की तरह।
आपको उसका जिक्र करने का कोई अधिकार नहीं है।
बस इतना ही? तुम अभी भी बहुत कमजोर हो।
मीना उस अत्यधिक दर्द से स्तब्ध थी जिसे सहन करना किसी के लिए भी कठिन है। उसने देखा कि जिन लोगों को वह सबसे अधिक प्यार करती थी वे उसकी आंखों के सामने चले गए। जब मीना का शरीर और अधिक सहन करने में लगभग असमर्थ हो गया तो दिन की पहली किरण चमकी। जिस क्षण का वे इंतजार कर रहे थे वह आ गया है।
बिना किसी हिचकिचाहट के एम्बर भयानक गति से एडवर्ड की कमजोर होती जादुई श्रृंखला की ओर दौड़ा, लेकिन उन्होंने इस दुष्ट लोमड़ी को कम आंका। हल्की सी रोशनी भी उसे मुश्किल स्थिति में डालने के लिए पर्याप्त नहीं थी। यह जानकर कि क्या गलत हुआ है, मीना घबरा गई और अपने दोस्त को बचाने के लिए दौड़ी। हालांकि तब तक बहुत देर हो चुकी थी और एम्बर अपने दोस्तों के पीछे पीछे इस फॉर्मेशन का शिकार बन गई।
मीना, आप यह कर सकते हैं। कृपया हमारे लिए जीना जारी रखें। नहीं है, असंभव।
मीना उस अत्यधिक दर्द से स्तब्ध थी जिसे सहन करना किसी के लिए भी कठिन है। उसने देखा कि जिन लोगों को वह सबसे अधिक प्यार करती थी वे उसकी आंखों के सामने चले गए।
दूसरी जाति की लोमड़ी की पूंछ का उपयोग करने से तुम मेरे जैसे राक्षस बन जाओगे। चाहे तुम कुछ भी करो, तुम मुझे हरा नहीं पाओगे।
नहीं, मैं तुम्हारे जैसा राक्षस कभी नहीं बनूंगा।
न तो एक और न ही दो पूंछ। जैसे ही एम्बर की पूंछ ने उसके शरीर को छुआ, मीना इलेवन पूंछ वाली लोमड़ी में बदल गई, जो देवताओं की संख्या थी। एडवर्ड के प्रतिरोध के कारण शक्ति की दो धाराओं में एक अजीब संबंध बन गया। मीना और अंबर की मां की आत्माएं प्रकट हुईं और मीना को खुश करने के लिए आगे आईं।
माँ, अंबर,
इसे कसकर पकड़ो मीना, तुम महान हो।
यह सही है, तुम उसके जैसे नहीं हो, तुम एक महान लोमड़ी हो। जल्दी से एडवर्ड को नष्ट करो।
लेकिन यदि आप उसे नष्ट कर देंगे तो सभी लोग भी गायब हो जाएंगे।
चिंता मत करो, मैं हर कदम पर हमेशा तुम्हारे साथ हूँ।
उत्तर पाकर मीना की ताकत बढ़ गई और दुष्ट लोमड़ी ईवार्ड अब उसका प्रतिद्वंद्वी नहीं रहा।
तुम लोग, मैं बदला लूंगा।
उस दिन से लोमड़ी कबीले का जीवन भय से भर गया। एडवर्ड के डर से उनके दरवाजे हमेशा बंद रहते थे। हलचल भरी, भीड़ भरी सड़कें अब केवल लोगों की यादों में ही रह गई हैं।
तुम्हें यहाँ खेलने की अनुमति किसने दी? अब यहाँ सुरक्षित नहीं है।
मीना के मन में एक ऐसी नफरत है, एक अविस्मरणीय गुस्सा है जिसके कारण आज उसका परिवार हर किसी के डर में जी रहा है। अपने दिल में वह दुष्ट एडवर्ड को नष्ट करने के लिए और भी अधिक दृढ़ थी।
वो बच्चा सचमुच अप्रत्याशित। तुम इसकी कीमत चुकाओगे। तुम्हारी मां की आत्मा, तुम्हारे दोस्त की आत्मा, मैं तुम्हें नष्ट करने के लिए उनका उपयोग करूंगा।
महोदय, रॉक क्रिस्टल का कर्तव्य केवल भविष्यवाणी करना और पूरे लोमड़ी कबीले की रक्षा के लिए नेता बनने के लिए चुने गए व्यक्ति का मार्गदर्शन करना है। आप जो जादू प्रयोग कर रहे हैं वह थोड़ा सा है।
अब मेरे लिए चुप रहो। तुम तो बस एक पत्थर हो। मुझे जिंदगी के बारे में सिखाने की बारी तुम्हारी नहीं है। अगर तुम बहुत ज्यादा बात करते हो तो तुम्हें कुचलने के लिए मुझे दोष मत दो।
मीना दिन रात एडवर्ड के निशान खोजती रही, लेकिन वह हवा में गायब होता दिख रहा था। इससे उसे अनिद्रा की समस्या हो जाती है और वह हर रात करवटें बदलती रहती हैं।
पश्चिम पश्चिम, जहां एक चट्टान इतनी बड़ी है कि वह सूर्य को अवरुद्ध कर देती है।
माँ अंबर, माँ अंबर, यह बस है, यह सिर्फ एक सपना है।
लेकिन वह सपना और वह रहस्यमय आवाज सिर्फ एक बार नहीं आई। जब भी वह झपकी लेती थी तो वे उससे मिलने जाते थे। यह इतना वास्तविक लगता था कि उसे लगता था कि यह कोई सपना नहीं है। सुराग के लिए असहाय रहते हुए मीना ने एक बार हर रात रहस्यमय कॉल का पालन करने और पश्चिम जाने की कोशिश की। अजीब बात यह थी कि उसे वास्तव में एक चट्टान इतनी बड़ी मिली कि उसने सूरज की किरणों को भी रोक लिया था। सब कुछ एक सपने जैसा ही है। वह ठंडी गुफा में दाखिल हुई। एडवर्ड पहले से ही अंदर था।
हाँ। बहुत तारीफ है बच्चे, तुम्हें यहां अपना रास्ता मिल गया। तुम्हें अपनी मां की बहुत याद आती होगी ना? मैं तुम्हें तुम्हारी मां से मिलवाऊंगा।
चलो लड़ो, नहीं तो तुम्हारी मां की आत्मा तुम्हें खा जाएगी। जल्दी से लड़ो।
स्टोन गॉब्लिन स्टोन गॉब्लिन वास्तव में असली हैं। ऐसा कहा जाता है कि जिसे स्टोन गॉब्लिन की मदद मिलेगी वह वास्तव में नेता बन जाएगा। क्या यह दुष्ट लोमड़ी योग्य है?
क्रिस्टल ब्रह्मांड के लाखों वर्षों का क्रिस्टलीकरण है। हमारा मिशन भविष्यवाणी करना और अपने योग्य गुरु की सेवा करना है। एडवर्ड, अब आप प्रासंगिक नहीं रहे।
धिक्कार है रॉक, तुम हिम्मत मत करो।
हाँ, मैंने ही नए मास्टर को यहां बुलाया था। भाग्य व्यवस्थित हो चुका है, इसे कोई पलट नहीं सकता।
जादुई संबंध गायब हो गया, लेकिन मीना की मां की आत्मा बनी रही।
रो मत, आश्वस्त रहो। मैं तुम्हें एक उपहार दूंगा।
जब मीना की मां का मन उदास हो गया तो वह उपहार सामने आया जिसके बारे में वह बात कर रही थी।
हम अभी तक पूरी तरह से तल्लीन नहीं हुए हैं, इसलिए हम अभी भी वापस आ सकते हैं। लेकिन दुर्भाग्य से आपकी माँ, मैं जानता हूँ, असल में जो बचा है वह सिर्फ एक भ्रम है। मेरी माँ तो कब की चमकदार बर्फ के टुकड़ों में विलीन हो चुकी है।
क्षमा करें, हमने गलत समझा।
दरअसल मैं वास्तव में आपकी भावनाओं की प्रशंसा करता हूँ। मैं मैं
हम आपकी प्रशंसा क्यों करें? आप तो अब हमारे मित्र हैं।
युद्ध समाप्त हो गया। बुरे लोगों को दंडित किया गया। लोमड़ी कबीला खुशी से सामान्य जीवन में लौट आया। सर्वसम्मति से मीना और एम्बर को राज्य की रक्षा करने वाले योद्धाओं के पद पर पदोन्नत किया गया।
फ्रेया एक दयालु और खूबसूरत लड़की है जिसका स्टीव ने गांव में अपहरण कर लिया था। लेकिन फ्रेया ने जिस सांप को पिछली बार बचाया था उसने इस बार उसे बचा लिया। ड्रेक उसे वापस सांप महल में ले गया और चाहता था कि फ्रेया अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए यहीं रहे। यहाँ रहते हुए ड्रेक और फ्रेया में एक दूसरे के लिए भावनाएं विकसित हुईं, लेकिन उनके प्यार को अभी भी कई कठिन चुनौतियों का सामना करना पड़ा।
ड्रेक, तुम्हें क्या हुआ है?
मैं मैं ठीक हूँ, बस थोड़ा थका हुआ हूँ।
हाँ?
बुदगम, तुम्हें बुखार है।
फ्रेया, चिंता मत करो। यह वह चरण है जब ड्रेक अपनी त्वचा उतारने की तैयारी करता है। इस दौरान शरीर कमजोर हो जाएगा और स्वाद और रोशनी के प्रति संवेदनशील हो जाएगा। खाना पीना भी मुश्किल हो जाएगा।
फ्रेया को एक दुर्लभ जड़ी बूटी याद आई जो सांपों के लिए इस अवस्था में बहुत प्रभावी थी।
यह सही है, वह जड़ी बूटी।
फ्रेया, लेकिन अब गांव वापस जाना बहुत खतरनाक है। अगर स्टीव को पता चल गया तो वह तुम्हें फिर से पकड़ लेगा।
सभी खतरों को नजरअंदाज करते हुए फ्रेया ने ड्रेक को बचाने के लिए दवा लेने के लिए गांव लौटने का फैसला किया। फ्रेया गांव लौटती है और ड्रेक के लिए औषधि लेती है।
हालांकि वापस जाते समय फ्रेया को दुर्भाग्य से स्टीव और उसके गुर्गों द्वारा पकड़ लिया जाता है।
हाँ हाँ फ्रेया, आखिरकार तुम्हें वापसी का रास्ता मिल गया।
स्टीव, मुझे जान दो।
तुम्हें लगता है कि तुम मुझसे बच सकती हो? वह कौन है? वह आदमी जिसने तुम्हें उस दिन बचाया था, वह निश्चय ही इंसान नहीं है।
स्टीव ने फ्रेया और ड्रेक को अलग करने के लिए एक भयावह साजिश रची और ग्रामीणों में ड्रेक के प्रति नफरत पैदा की।
ग्रामीणों, फ्रेया को देखो, वह महल के राक्षस से मंत्रमुग्ध हो गई है। यह हमारे गांव में आपदा लाएगा।
हमें उस राक्षस को नष्ट करना होगा।
हमें उस राक्षस को नष्ट करना होगा।
स्टीव अपनी योजना को अंजाम देने के लिए ग्रामीणों की अंधी नफरत का फायदा उठाता है।
हाँ?
वह एक उग्र भीड़ का नेतृत्व करता है जो ड्रेक को नष्ट करने के लिए दृढ़ होती है।
मालिक चमड़ी उतारने की अवस्था में हैं, लड़ने में असमर्थ हैं। मुझे उनकी और फ्रेया की रक्षा करनी है।
जोशुआ महल की सुरक्षा के लिए अपनी जादुई क्षमताओं का उपयोग करता है। लड़के ने आसपास के पेड़ों पर जादू कर दिया, जिससे उनमें एक अजीब सी खुशबू आने लगी, जिससे गांव वाले स्तब्ध हो गए। स्टीव और उसके क्रूर गुर्गे महल में हिंसक तरीके से दरवाजा तोड़ते हुए घुस गए। जोशुआ ने पहले से जाल तैयार किया था। जब दरवाजा खुलता है तो दरवाजे को सीढ़ियों से जोड़ने वाली रस्सी टूट जाती है, जिससे बड़ा पियानो गिरता है और स्टीव के गुर्गों को कुचल देता है।
हाँ? कौन मुझे रोकने की हिम्मत कर रहा है?
मैं तुम्हें फ्रेया और डीरेक को नुकसान दीन पहुंचाने दूंगा।
जोशुआ ने स्टीव पर हमला किया और दोनों के बीच जमकर लड़ाई हुई। हालांकि जोशुआ केवल एक लड़का है और स्टीव की ताकत का सामना नहीं कर सकता। फ्रेया ड्रेक को भागने में गुप्त दरवाजे तक मदद कर रही है, लेकिन ड्रेक बहुत कमजोर लग रहा है।
ड्रैक, आप कैसे हैं?
चमकदार चांदनी के नीचे ड्रैक की पुरानी त्वचा फट गई और गिर गई, जिससे धातु से चमकती हुई नई त्वचा की परत दिखाई दी।
मैं सही था राक्षस, तुम मर जाओगे।
स्टीव ड्रेक पर हमला करने के लिए दौड़ा। फ्रेया ने वापस लड़ने की कोशिश की, लेकिन वह पर्याप्त मजबूत नहीं थी।
तुम उसे छूने की हिम्मत मत करना।
लानत है तुम पर, मुझे छोड़ो।
जैसे ही फ्रेया को स्टीव खिड़की से बाहर धकेलने वाला होता है, एक अंधेरी छाया अचानक उछलकर फ्रेया के साथ नीचे कूद पड़ती है। अब ड्रेक के पास असाधारण शक्ति है। वह अंधेरे में चमकता है, फ्रेया की रक्षा करने वाले अभिभावक देवदूत की तरह।
ड्रेक, क्या आप आ...
फ्रेया, डरो मत, मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा।
मुझे बचाओ, मुझे बचाओ।
दूर से ग्रामीणों ने ड्रेक का भव्य दृश्य देखा। वे घबरा गए और प्रार्थना करने के लिए घुटनों के बल बैठ गए।
कृपया हमें क्षमा करें, हम नहीं जानते थे कि आप सांप देवता थे।
ड्रेक ने ग्रामीणों की ओर नम्र दृष्टि से देखा। उसके मन में बदला लेने की कोई इच्छा नहीं थी।
फ्रेया, तुम मेरी एकमात्र दुल्हन हो।
मैं तुमसे प्यार करती हूँ।
ग्रामीणों ने एकजुट होकर क्षतिग्रस्त मंदिरों का जीर्णोद्धार किया और पहले की तरह सांप देवता की पूजा की। फ्रेया और ड्रेक के बीच की मार्मिक प्रेम कहानी प्रेम और साहस की शक्ति को साबित करती है। उन्होंने सभी बाधाओं और पूर्वाग्रहों को पार करके एक दूसरे के साथ रहने का साहस दिखाया और सभी के लिए विश्वास और आशा का संदेश लेकर आए।
पिछली कदी में चूती एंकल ने भी लड़कियों को हैंडसोन मैन भी दिल दिया था। इसमें पार्टी में लाते हुए प्रिंस पीटर ने जूलिया और एनिस भी लड़कियों का कोई अता पता नहीं पाया। पूरे हॉल में अजीब तरह की खामोशी थी। प्रिंस के दिल में एक डर समा गया। वह डरता था कि कहीं सालों पहले की घटना फिर से न दोहराई जाए। प्रिंस ने हर जगह लड़कियों के निशान ढूंढने का प्रयास किया। अंततः उसे महल के पीछे एक गुप्त रास्ता मिला।
अंकल साउल,
हाँ?
आप यहाँ क्या कर रहे हैं? सभी लड़कियां गायब हो गई हैं।
क्या? मैं तो बस थोड़ी हवा खाने गया था। यहाँ क्या हुआ? अरे तुम जानते हो, मुझे जानवरों से बहुत प्यार है। मैंने इन जंगली हंसों को भूखा देखा और इन्हें कुछ खाना दे दिया।
प्रिंस ने जमीन पर टूटे हुए ग्लास के टुकड़े देखे और उसे कुछ अजीब लगा।
अंकल साउल, कृपया मेरी मदद करें और सभी लड़कियों को ढूंढें।
ठीक है, अगर मैं तुम्हारी मदद नहीं करूंगा तो किसकी करूंगा? सब कुछ मुझ पर छोड़ दो।
जब अंकल वहां से चले गए तब जूलिया बाहर आई और प्रिंस को पूरी सच्चाई बताई। विचारों में डूबी लड़कियां भी प्रकट हुईं, लेकिन वे आवाज नहीं निकाल सकती थीं। वे जूलिया की कृतज्ञ थीं जिसने उनके लिए आवाज उठाई।
यह सच में विश्वास नहीं हो रहा। वही इंसान जिसने लड़कियों को नुकसान पहुंचाया, वही हमारा विश्वास पात्र था। हमें उसे जल्द से जल्द सजा देनी होगी।
ठहरो, सबसे महत्वपूर्ण यह है कि हमें उसके खिलाफ सबूत ढूंढना होगा।
प्रिंस बहुत चिंतित था। उसे बहुत पछतावा हो रहा था कि उसकी वजह से कई लड़कियां हंसों में बदल दी गईं। जूलिया यह सब देख रही थी और उसके दिल में दर्द हो रहा था। शायद वह प्रिंस के प्रति भावना रखने लगी थी। उसके दिल में अब कोई पूर्वाग्रह नहीं था और उसने ठान लिया कि वह प्रिंस की मदद करेगी। दोनों ने एक योजना बनाई और अलग अलग काम करने लगे। लेकिन हालात उनके अनुमान से अधिक कठिन थे। जब वे महल लौटे तो प्रिंस के खिलाफ बुरी अफवाहें हर जगह फैल चुकी थीं।
हे भगवान, प्रिंस जो लड़कियों का शिकार और नुकसान पहुंचाता है।
धीरे बोलो, वह अभी भी राजघराने का हिस्सा है। लेकिन मैं भी डर रही हूँ।
सीधे प्रिंस की आंखों में मत देखो, जादू का असर हो जाता है।
पिताजी,
मैंने तुमसे कहा था कि यह प्रॉम्प्ट कितना महत्वपूर्ण है। तुमने क्या किया है?
महाराज, यह सब मेरे कारण हुआ। मेरी ताकत कम थी, इसलिए मैं प्रिंस की ज्यादा मदद नहीं कर पाया। प्रिंस ने कुछ गलत नहीं किया।
प्रिंस अपने अंकल के पाखंडी चेहरे को देखकर बहुत गुस्से में था, लेकिन परिस्थिति उसके पक्ष में नहीं थी, इसलिए उसने धैर्य रखा।
इस समय प्रिंस के खिलाफ झूठी अफवाहें हर जगह फैल रही हैं। मैं जानता हूं कि वे सच नहीं हैं, लेकिन उनका असर राजघराने पर पड़ेगा।
क्या
अब क्या करें अंकल साउल?
हमें प्रिंस की गद्दी छीननी पड़ेगी।
अंकल की झूठी बातों से राजा और रानी ने प्रिंस पर भरोसा किया, लेकिन राज्य की सुरक्षा के लिए उन्होंने उसे छोड़ दिया। अपने लक्ष्य के करीब पहुंचकर साउल बहुत खुश था।
Oh yeah!
उसने महल में एक बड़ी पार्टी दी जहां पूरा राजघराना उपस्थित था।
कुछ घटनाओं के कारण मुझे अपने बीमार भाई के स्थान पर राज्य की बागडोर संभालनी होगी। मैं
तभी जूलिया और हंसों का समूह वहां पहुंचा और पार्टी में हंगामा मचा दिया। अंकल साउल हंसों को देखकर चौंक गया, लेकिन जल्द ही उसने अपने आप को संभाल लिया।
अब वे सिर्फ हंस हैं, वे मेरा क्या बिगाड़ सकते हैं?
महाराज, मैं जूलिया हूँ जो वो फेस्ट में हिस्सा लेने आई थी और यह सभी लड़कियां मेरे साथ आई थीं।
हाँ? लड़की, तुम किस बारे में बात कर रही हो? ये हंस क्या है?
क्या तुमने मेरे बेटे के खिलाफ झूठी अफवाह फैलाई?
झूठी अफवाह फैलाने वाला कोई और नहीं, तुम हो साउल।
बकवास मत करो।
बकवास? क्या तुम्हें अपने शरीर में कुछ अजीब नहीं लग रहा?
प्रिंस ने चुपके से साउल के गिलास में वही जादुई दवा मिला दी थी।
साउल का शरीर बदलने लगा। उसकी त्वचा में झुनझुनी और दर्द शुरू हो गया। उसके शरीर से हंस के पंख निकलने लगे और उसके हाथ पंखों में बदलने लगे।
नहीं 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 नहीं, रुक जाओ। मुझे माफ कर दो पीटर, मुझे पक्षी नहीं बनना।
और तुमने इन सभी लड़कियों को हमेशा के लिए पक्षियों में बदल दिया।
बताओ, दवा कहाँ है? मैं तुम्हें एक हिस्सा छोड़ दूंगा, वरना तुम अभी हंस बनकर मर जाओगे।
आखिरकार साउल ने अपनी जेब में छिपी दवा की बोतल की ओर इशारा किया और पूरी तरह से हंस में बदल गया। प्रिंस के पास अब वह दवा थी जिससे सभी लड़कियों को बचाया जा सकता था। हंस से वापस अपनी सुंदर मानव रूप में बदलकर सभी लड़कियां बेहद खुश थीं। राजा और रानी को बहुत खुशी हुई कि वर्षों पुरानी बुरी घटना सुलझ गई और सबसे अधिक खुश प्रिंस था, जिसने अंततः अपनी सच्ची प्रेमिका पा ली थी। राजघराना और वूफेस्ट में भाग लेने वाली सभी लड़कियों ने प्रिंस और जूलिया को आशीर्वाद दिया।
धन्यवाद जूलिया, अगर तुम होतीन तुम हमेशा के लिए इस रूप में फिंसी रूटीन।
धन्यवाद जूलिया, तुम दोनों बहुत प्यारे लगते हो।
प्रिंस और जूलिया का विवाह धूमधाम से हुआ। साउल के लिए चूंकि दवा की पर्याप्त मात्रा नहीं थी, इसलिए राजा ने फैसला किया कि उसे हमेशा हंस के रूप में रहने दिया जाए, जो उसके लिए सजा थी।
एलेना, एलेना!
अरे क्या हो रहा है?
एक शक्तिशाली भंवर ने अचानक एलिना पर हमला किया, उसे आश्चर्यचकित कर दिया और वह इस भंवर में बह गई, फिर बेहोश हो गई।
एलिना, मेरी बेटी, जागो एलिना। एलिना, क्या तुम जाग गई हो?
आप आप कौन हैं? क्या हुआ है? मैं जलपरी कैसे बन गई?
मैं तुम्हारी माँ हूँ एलिना। यह कहानी बहुत पहले शुरू हुई थी। मैं जलपरी जाति की राजकुमारी हूँ।
हाँ?
उस समय हमारी जलपरी जाति को सी उर्चिन द्वारा मारा जा रहा था। कुछ ही लोग जीवित बचे थे। मैं पुदा समुद्र में भाग गई और तुम्हारे पिता ने मुझे बचाया।
हाँ?
तुम्हारे पिता और मैंने एक दूसरे से प्रेम किया और एक दूसरे से शादी की। तुम्हारे साथ की खुशी और प्रेम ने मुझे जलपरी जाति के प्रति मेरी जिम्मेदारियों को भूलने पर मजबूर कर दिया। लेकिन एक दिन जलपरियों के आखिर आखिरी लोगों की सहायता की पुकार मेरे कानों में आई और मैं उन्हें छोड़ नहीं सकी।
मदद करो, बचाओ।
अलविदा मेरी बेटी, मैं तुम्हें बहुत प्यार करती हूँ। मैं वापस समुद्र में गई और अपनी प्रजा को बचाया। लेकिन पुदा राज्य में वापसी का रास्ता खो गया था। शायद अत्यधिक दुख और तुम्हें खोने के डर से तुम्हारे पिता ने समुद्र पर प्रतिबंध लगा दिया था।
माँ, क्या आप सच में मेरी माँ हैं? मैं हमेशा से आपसे मिलने की इच्छा करती थी।
मेरी प्यारी बेटी,
कृपया मेरे साथ वापस चलें।
मैं नहीं चल सकती और मुझे डर है कि तुम्हें भी अपने पिता के पास वापस लौटना कठिन हो सकता है। यह जादुई क्षेत्र है जिसे परी राजकुमार ने छोड़ा था। यदि तुम यहाँ से बाहर निकलती हो तो सी उर्चिन इंतजार कर रहे होंगे। वे जल परियों पर हमला करेंगे।
अब हाँ, अभी मैंने अपनी सारी ताकत का उपयोग करके तुम्हें इस क्षेत्र में धकेला, लेकिन लंबे रास्ते में मैं उनका मुकाबला नहीं कर पाई।
ये नापाक सी उर्चिन।
इस समय एलिना की शरारती स्वभाव और शोध के प्रति जुनून उसकी ताकत बन गए। चारों ओर देखते हुए उसने देखा कि समुद्र में अद्वितीय जड़ी बूटियां और समुद्री शैवाल भरे हुए हैं, ऐसे पौधे जिन्हें उसने केवल किताबों में देखा था, लेकिन उन्हें खोजने का अवसर कभी नहीं मिला।
ड्रैगन टेल पत्तियां, एक चौंकाने वाला बम।
और इस तरह उसके दिमाग में एक योजना बनी। एलिना ने एक विशेष मिश्रण तैयार किया। राज्य में लौटने की योजना तेजी से लागू की गई।
जैसा कि उम्मीद की जा रही थी, जादुई क्षेत्र की सीमा पार करते ही सी उर्चिन बड़े जोर से आ गए, लेकिन इस बार उन्होंने एक बहादुर और बुद्धिमान राजकुमारी का सामना किया।
हमला करो।
एलिना और जलपरियों ने चौंकाने वाले बम के अर्क को सी उर्चिन पर फेंका, जिससे वे हड़बड़ाने लगे। कुछ डर से भाग गए, जबकि कुछ बेहोश हो गए। पुदा राज्य की ओर जाने वाला रास्ता अब साफ था। घर लौटने पर राजा बहुत चिंतित थे। उन्होंने राजकुमारी की खोज के लिए पूरे सैनिकों को समुद्र में भेजने की तैयारी की।
पाल चढ़ाओ, राजकुमारी की खोज के लिए तैयार हो जाओ।
तैयार, तैयार, तैयार।
इस समय राजकुमारी एलिना और रानी, जिन्हें राजा ने हमेशा के लिए खोया हुआ मान लिया था, प्रकट हुई।
पिता, पिता, देखिए कौन वापस आया है।
एलिना, मेरी बेटी। रानी, क्या वह सचमुच आप हैं?
परिवार खुशी और आंसुओं में फिर से मिल गया। सभी दिनों की याद और दूरी अब समाप्त हो गई। इस महान खुशी के कारण राजा ने समुद्र पर प्रतिबंध हटा दिया। लोग समुद्र में जाकर इसका आनंद लेने लगे। विशाल समुद्र अब जलपरियों और कई अन्य जीवों का शांतिपूर्ण घर बन गया।
Long ago, there were two twin princes named Nancy and Mary. The king and queen loved them so much. They didn't have any prince, so one of the princes would get to be the queen next. Because of that, the king and queen wanted Nancy and Mary to learn everything they needed to be good rulers.
Hmm.
They had lots of lessons, but unlike Nancy, who was super strong and good at everything, Mary was kind and gentle. She wasn't too excited about all the queen training. She rather just play and have fun. So class is over, now you can go play.
Hmm.
As they got older, Nancy became more and more like a queen. She was strong, smart, and always knew what to do. Mary, on the other hand, loved to have fun and play games. Even though they were sisters, they were very different. Being queen is a really big job, and the king and queen knew Nancy would need all the help she could get. They hoped that someday Mary would learn and grow too, so they could be a great queen team together.
Mary, being a princess is important.
You have to learn how to take care of the kingdom someday.
Huh? Hmm. Mary felt sadder and sadder. She tried really hard to be the kind of princess parents wanted, but it just wasn't working. Because of that, she didn't feel as close to them anymore and wasn't as happy as she used to be. I wonder if Mom and Dad even love me anymore. Mary ran through an old warehouse. Suddenly, she stopped. She felt like a secret was hiding nearby, calling out to her. Mary was curious when she saw a mirror there. It was covered with a glow and had a lot of cobwebs and dust around it. Mary pulled off the cloth and was startled to see that the girl in the mirror was a completely different person. Hello, May. Who are you? Why are you in there? I'm Janie, the person who lives in this mirror. I have no friends or relatives, and I can't get out of here. It's just like me. I have a family, but no one cares about me because I'm nothing outstanding. Hmm. Princess, come see what I have. It's a special present to make you feel better after everything that's happened. Into the mirror? I... I... The time in the mirrors is only one hour. You can still return home at any time. Hmm. Mary wanted a hiding place. Mm. So she said yes to Jenny. Mary stepped into the mirror. She was amazed by the beauty of the place. There was endless green fields and tall waterfalls that poured down candy. Everything here can be eaten. So magical. Jenny took Mary to a different castle. It was a perfect copy of Mary's old house. This is a gift I gave you. Time has begun to pass.
Hmm.
Mary entered the castle and saw that everything was familiar. The king and queen were both there. But the difference was that the king and queen's arms were both made of bone.
Huh.
Daughter!
Huh? Uh. Welcome back home.
Mm-hmm. The king and queen held a party for Mary. It had been a long since Mary had had a warm meal full of her parents' love, instead of the pressure to achieve success to become queen. Suddenly, the clock stopped. Time was up. Come on, Mary.
In the real world, the king and queen are really worried about Mary and can't find her anywhere.
Oh no, where's Mary? She must be having too much fun again and doesn't want to practice.
Please calm down. We'll find Mary soon. This time, she will have a big time out for making us worry.
Huh?
Mom, Dad, Mary's back. Where are you going? We are all so worried about you.
Mary, where have you been? If you don't tell us why you left, you will have to stay in your room for a while.
It doesn't matter why I left. Nothing I do seems to be good enough for you anyway. Mary! Mary! At night, Mary secretly went to the warehouse to meet Janie and asked Janie to let her into the mirror world to meet her parents. In this mirror world, Mary's mom and dad were so happy to see her. They gave her everything she didn't have in the real world. The king built a whole garden filled with beautiful flowers just for Mary. The queen cooked delicious meals for Mary. They also took Mary on fun outings and picnics. I want to stay here forever. I don't want to go back to that cold house anymore. Mary's words were the key to helping Jenny get out. She just needed someone to replace her in this mirror world.
Hmm.
In the real world, the king and queen was having a hard time looking for her again. Mary, where are you? The king suddenly saw a diary on the princess' table, in which Mary had written many of her wishes, wishing to be closer to her parents and to live a normal life. Those were simple things that Mary did not have. We weren't very nice to Mary. We made her sad. Dad, Mom, I'm sorry for making you worry. As long as you're okay, that's all that matters, sweetie. We're so happy to see you safe. However, after that, Mary had many strange actions. Mary didn't like looking in mirrors, so every mirror in the castle was taken away.
They even had to replace her fancy gold dishes with plain wooden ones because they reflected too much. One day, the queen took Mary for a walk. The queen looked down at the water. She saw another Mary looking back at her. It scared her so much, but she pretended to be brave. She was sure that the girl in front of her was is hiding Mary somewhere. The queen told the king the truth that Mary was a fake. That night, the two decided to follow Mary. Mary went to the mirror and pointed and jumped into it. The queen recognized the mirror. It was a special mirror that she used to love when she was pregnant. She thought it was a treasure, and she used to look at it every day. But then she found other mirrors that she liked better, so she put this one in the warehouse. The magic mirror changed and made a new person. Her name was Janie. She wanted to live in the real world, and she wanted to be a princess like Mary. In the mirror world, the pretend Mary changed into who she really was, Janie. But Mary didn't know she was stuck there yet. Suddenly, the king rushed in and pushed Janie away to save Mary. Let's run! No, I'm not going back. I'm loved more here than with my parents. Are you sure?
Don't touch my daughter.
Angry Janie raised the mirror to make more fake image, but the queen stopped her. Get out of here, Mom and Dad! Don't try to get out. Mary and her parents went to the special door that took them between worlds. But there wasn't any light on the mirror like there usually were. Mary looked at the little mirror in her hand, then bravely pressed it right against the big mirror. No! The mirror was shook, cracked, and broke. They got out from the scary mirror world. Oh. I'm sorry, we were too careless and selfish. Dad, Mom, Mary, I look everywhere for you. I thought I would never see you again. I'm the one who's wrong, Mary. I'm sorry. I wanted you to grow up strong, so I was always taught on you. From then on, both Mary and Nancy got to do the things they loved best and help the kingdom in their own special ways.